हेलो दोस्तों, Thinking Project चनल में आप सभी का स्वागत है आज हम बात करेंगे Mind Reading के बारे यानि किसी के दिमाग में क्या चल ला है, हम वो कैसे समझ सकते हैं, जान सकते हैं इस टेक्निक के नाम है Mind Reading अक्सर लोग मुझसे सवाल पूछते हैं, कि भाई, आप कैसे जान जाते हैं, मेरे दिमाग में क्या चल ला है तो मैं अपने रहसे को खोल ला हूँ आपके सामने आप ध्यान पूर्वक जो है इसको सुने और समझने की कोशिश करें वीडियो शुरू करता हूँ हमारे इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम उत्कृष्ट दुनिया में गहराई से समझने और विश्लेशिट करने की ओरवर्ड है है यदि आपने कभी सोचा है कि दूसरों के विजार कैसे पढ़ा जा सकता है और यह कैसे पता किया जा सकता है कि लोग वास्तविक्ता में क्या सोच रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है लेकिन इससे पहले सब्सक्राइब बटम दबा ले और नोटिफिकेशन बेबेल को आउन कर ले ताकि हमारी आने वारी वीडियो आपको मिस्स ना हो जाए और लोगन कौशन मस्तिस्क पढ़ने का पहला कदम है अपने अलोगन कौशन को सही बनाना है शरीर की भाशा, चेहरे की भावनात्मक, अभिवेक्ती और भावनाओं के संदर्वित करने वाले सुक्षुम संकेतों का ध्यान दे खास कर आखे, उनके आंतर में क्या हो रहा है यह बता सकती है साहनभूती महत्वपूर्ण साहनभूती तुमारी शक्ती है, जब बात दूसरों को समझाने की आती है उनके जूते में खड़ा हो जाए, उनको महसूस करे और उनकी दिश्ट्री कोड को ध्यान में रखे यह भावनाओं के पीछे के विचारों को समझने के लिए कुझिये सक्रिय सुनवाई लोग अक्सर अपने विचारों को शब्दों के माध्यम से व्यक्त करते है सक्रिय सुनवाई का अभ्यास करे उस पर ध्यान दे जो कहा जा रहा है खुले सवाल करे और उनकी कथा में वास्तविक तर वास्तविक रूची दिखाए जितना आप सुनेंगे उतना ही आप उनके मांसिक इस्थिति को समझेंगे पैटर्न पर ध्यान दे मानो विवार अक्सर पैटर्न का पारन करता है देखे कैसे कोई विविन इस्थितियों में प्रतिक्रिया करता है उनके समवादों में आक्रिती दिखाई ये और इस्तिर वेवारों की पहचान करें, पैटर्न उनके विचारों और पेड़नाओं के बारे में मूल बोध करने में मदद करता है। आपने अनुवाव पवरसा करें, कभी-कभी तुमारी आत्मा की भावना एक शक्तिशाली मालगदर्शक हो सकती है। अपने अनुवाव का ध्यान दे और अपने मस्तिश्क द्वारा पकड़ जाने वाले सुक्ष्म संकेतों पर ध्यान दे। अपनी अनुवूदियों पर फरोसा करना और आपको किसी के कारवाई के पीछे छुपे विचारों को समझने में ले जा सकता है। गैर भाषाई सूचनाय जबकि शब्द असपस्ट संकेत पहुचा सकते हैं गैर भाषाई सूचनाय अव्यक्त कर सकती हैं। हाचत छेप, आकृती और छेट चेरे की सुक्षम अविवेक्तियों पर ध्यान दे। ये सुक्षम संकेत अक्सर व्यक्ति के विचारों में एक खिलाडी पदान कर सकते हैं। जो शब्द नहीं वो कह सकते हैं। विश्वास बनाय रखें। लोग आप पर भरोचा करने पर विश्वास करेंगे। यथा संभव वास्तविक बातचीतों के अमाध्यम से विश्वासों को बढ़ावा दें। गोपनियता का पालन करें और एक विश्वश्वनिय उपस्तिती बनाय रखें। जब विश्वास बढ़ता है वेक्तियां अपने विचारों को खुलकर साजा करने के लिए अधिक तयार हो जाते हैं। जागरुक समवाद उपस्तिती मोमेंट में होना और जागरुक समवाद का अभ्यास आपकी छमता को समझने में सहारा करता है। बहराल त्यान को कम करें, बाचीत पर केंदित करें और शब्दों और शब्दों के बाहरी संकेतों की जानकारी के लिए सचेत रहें। और यहां रहा हमारा मार्वदर्शिका मस्तिष्क की विश्लेशन करने और दूसरे के विचारों में प्रिवेश राप्त करने के लिए याद रखे या एक कोशल है जो समय के साथ अभ्यास और सानुबूती के साथ विश्चित होता है। यदि आपको यह सुझाओ अच्छी लगी हो तो इस विडियो को एक लाइक दे और कमेंट्स में कमेंट्स लिखे सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मस्टिश के रहस्यों को खोलने के लिए सदस्यता ले अगली बार तक वो रहे कि उन रहस्यों को खोलते हैं और मानों मस्टिश के गुपत विचारों के रहस्यों का पता लगाते हैं। अगले वीडियो में मिलेंगे जय हिंसार कियों।